सब्सक्राइब नरुकılar कने में और ना सब्सक्राइब के सब्सकाइब उनतारप ने उतने पुरुम अच्छे से जाने तेए के हम आप पर क्या क्या मिला है थीक है कौन को नुआ साथ स्था तो पाला अस्था नम्लों लोग हरपा अस्था को पढ़े थे उसका चूण ओ दूरू या चांओ दूरू उसका जो फरक के बारे ऐसका काली बंगा कौनावले लाच्थ जो सबसे बड़ा था हरपा या सबसे बार, जो सहर था वो धुला गीरा सता लिए. ये सातों के पढ़ने के बाद, अब हुम लोग से उस वीडियो में और भी हटुर्पान जो असल है, उस असल को जान लेते हैं, तो अब हम लोग से बिडियो को हैना अब हम लोग आग dåंग के टॉपिक जो है ना हरप्पाई जो इन सातुर के अलावा जो और भी जो अस्तल है ना उन अस्तल को इस वीडियो के मादिया चैसे तरह समझ लेको ठीक है अब देख लिए अब एक दैमा बाद जो अस्तल के बारे में जाने यह माराष्ट्र में गुदावरी नदी की सहयक प्रवरा नदी के तरपरिस्ते थे ठीक है वरतमान में यह हरप्पा अस्तल का सबसे दच्छनी चूर ठीक है यहां से एक धादू का रत मिला है एक गारी जिसको बोला जाता है ठीक है तो यहां से एक धादू का रत मिला है रत का परमान मिला है और यह बहुत से कास के समानों के लिए परसीद तो यहां से बहुत सा चीजी मिला है जो कांसा का बना हुआ था तो यह ब्रोंच के समानों के लिए बहुत जाथ है यह परसीद दैमाबाद सबसे अगला असल को देख लेते हैं भागत राओ जो इसके बारे में ज़े यह दैमाबाद के ठीक उपर गुजरात में किम सगार के टटपर आवस्तित या दाइमाबाद के पहले ये सबसे दचनी ऍ hmt उसे से पहले भागत राफ हूई भागत है ना इसके पुदा ये बाद में हुई थी तब पर चला कि हरपा जो सब्वेता है उसका सबसे दचनी छोड़ पर जो कोई अस्थाल है तो वो दैमाबाद है ठीक है अब इसके बाद हम लोग मांडा को जान लेते हैं यह कस्मीर के है ना अकनूर जिले में चिनाव नदी के ट पर जो यह अवस्चीत यह सब्वेता का इस सब्वेता का सबसे उत्री अस्थाल है जा मैं सिंपल सा सवाल पूछा जा सकता है कि हरपा अस्थाल का सबसे उत्री अस्थाल कौन सा है तो मांडा है कौन सा है वो मांडा है तो यह आप लोग अच्छे से याद कर देजीगा कि ह हरप जो सब बैता है सब से उत्री कुल पर ढिश्थ के महं बाहन सब जब ह gray menthe को जरन जो कोर सबसे उत्री में नंडा है तो फो फो घ्रथ होता है तो यह फोक ए जो व्या निंगों सीधा कर दें तो ऊपर-वाला जो तो उसके जो सबसे उपर में जो देखने को मिला है ना सबसे उपर मतलब सबसे उत्तर सबसे उत्तर में जो देखने को मिला है ना तो मांडा एक छहर्पाई अस्था ठीक है और सबसे में जो मिला है ने तो आप याद कर लेजिए कि हरपाई अस्थार में सबसे उत्री छोड में जो था वह क्वा था और सबसे च्छनी में दैमाबाद सबसे उत्री में मांडा और सबसे दचनी में दैमाबाद सबसे उत्री में मांडा और सबसे दचनी में दैमाबाद ठीक है अगनों देख लेता है सुतका गेंडर को यह पागिस्तान के बुलिशिस्तान परांत में मकरान के दास्क नदी के तर्पर यह अवस्त और यहाँ पर है बंदर नगर बंदरगा यहां पर भी देखने को मिला इसको भी बंदरगान अगर पुछा जा सकता है कि कょन सा और जो सब्यत है जो बंदरगान तो यह सुटका गेंडर जो है यह कहां तो यह पाकिस्तान की बुलिशितान पडांत में मकरान की दास नदी के तड़ पर यह आवस्ती तो यह है कि यह सुद्का गिंडौर है कहां किस दिशा में यह हरपा जो सब बैता है तो हरपा सबसे पच्छिमी भाग सबसे पच्छिमी भाग में आवस्ती देखे जब कोई दोग dilatia करने शविंटर औरते हैं अब करहे हैं तो सबसे उपर व्लब जो होता है ना उसको उत्तर उत्लियसा ने सिवालց पता है तो सबसे पच्छिमी छोड़ clean सबसे पच्छी में कौन सा अस्तल है तो सबसे पच्छी में जो है वह सुद्का गेर्डों ठीक है अब इसका है आलम गेर पूर्ट यह उत्तर पर देश के मेरत जिला में यमुना नदी की सहाय नदी जो हिंडन नदी है हिंडन नदी के टर्ट पर हें अवस्त्र थे तर्फट ढुष यहां से उत्थान और पतल का सक्च एक सांत मिली ए तो यह जो आलम गेर पूर्ट यह सब्सें पर देख लिए आलम गीर पूर्ट है कहां यह उत्तर पर देश में एक confeder जिला में यमुना नदी की सहाय थी हिंडन यह पुछेगा की हरप यह पूसकताए요 पूसकता तो यह हरपप सर्वेता का सबसे पूरी भी चोड़ पर को है यह आलमगीत पूर इधो है चारो उटापुला करते तो यह पूछे की आप इसको काकीबिज़ेगी दैमाबाद जो है तो यह लाम्हीर आलम्हीर जो है सबसे पूरब में तो यह पाकिस्तान वाले एलिया में जो है सब फूरब में तब पहुंचा नहीं माहार्ष्ट लें को श्रक्रा, टाम करें, हमिव्यद में जो करते हैं यह सब्सक्राइब एक क्यों अआ답ा क्यों और नियुक्तर ट्रकृ ट्रियुदक यह सबसे शल्रेकर हम्यास्टना। टाइमाबाद निच्छे याद कर देगा यहां से धान की भूसी का जला हुआ धीर यहां से प्रणावात के पास है यहांसे धान की भूसी का जला हुआ सब्सक्राइबर भूसी का जला हुआ यहां से मिला है यहां से घुजरात में सब्सक्राइब सबसे हैं रंगपूर यहीं गुजरात के आमाधाबाद के पास में माधर नदी नारेही मिला ठीक है कि यहां से क्या मिलिए धान की भूसी का जलावा धेरी मिला उसका सुरकुडरा यहां से कलस सावधान का सावधान और घोरे की हड़े मिली यहाँ पर एक बहुत बारा टीला भी था यहाँ पर एक बहुत बारा टीला भी था तो यह सुर्कोडरा के बारे में जान लिए यहाँ पर एक बहुत बारा टीला मिला और क्या मिला? कलस साधान मी मिला और घोड़े की यहां से हड़े भी मिला ठीक है और यह है कहां सुरकोर रहा तो गुजरात में रुकेशन भी पूछ सकता है ना चलिए अब लोग रोपर के बारे में जानेते हैं इसको रूपनगर भी कहा जाता है जो रोपर है रोपर रोपर नाम भी लग रहा है ना रोपर जो है इसको रूपनगर भी बोला जाता है यह पंजाब में 17 नदी के किनारे अवस्तित इस्तित है अवस्तित ठीक है यहां से मालिक के सौंग के साथ कुट्टे को दफनाय जाने का परमान मिला है सौतंधता के बाद रोपर का पहला रोपर जो है वह पहला असल जिसके खु प्रूटी के लिए लोग तो खुदाई किये लेकिन लोगे अंग्रेज लोग के अंतरगत और लोग कर वाया थी ठीक लेकिन लेकिन देश-अजाद होने के बाद जो कोई असल खुदाई हुआ था नहीं तो सब्सेप्से पहले को रोपर जो हरपाय असल उसकी खुदाई खुदाई हुआ था तो यह रोपर को हम लोग रूप नगर के नाम से भी जानते हैं ठीक है सबसे अधीक अस्तुलों की खुदाई की गए थी जिसमें यह जो रूपर है वह सबसे पहला ठीक है यह हर्याना में हिसार जिने में इस्तीते यहां से चांदी का दू मुकिट मिडा है चांदी का परयोग सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले वह परयोग किये थे जा लिए यह सब अभी सबसके बारे में घान में कि उसका सबसे हमको भी खूर्स को रिभाईज करें की यह असब है कि सबसे पूरवीं मांचा वह सबसब्ली खूर अलबी तूर खूरवी फूर्वी में कलने को तक मतलब महठास्द को जीवन चाराइब तो अब समाजिक जीवन तो lover जीवन जाना तो अब हम लोग समाजिक जीवन को जानते हैं ठीक है तो समाजिक जीवन जो है हरपा सब्वेता है इसके अंतरगत निमने तर्थों को सामिल कर सकते हैं पहला वर्ण व्यवस्ता को जान देते इस समय वर्ण व्यवस्ता पूर्ण रूप से लागू नहीं किया गया था फिर भी पुरोहित जो थे पुरोहित योद्धा व्यपारी मतलब जाती व्यवस्ता पूरी तरह से तो बटा हुआ नहीं था फिर भी यहां पे पुरोहित का और योद्धा का व्यपारी का और श्रमी का इन सब का अलग-अलग मतलब साक्ष मिला देखने को मिला है कि हाँ एक पुरोहित हो सकता है तो एक जात अलग जात हो योद्धा अलग जात हुए पारी हो अलग है ना ठीक है इस समय समाज इस समय को जो समाज था वह मात्री सतात्मक था मतलब माता लोग का यहां पे बहुत ज्यादा इज्जत होता था ठीक है यह भी पूछा जा सकता है कि हरपा सब्यता को जो समाज था है ना वह कैसा था तो यह मात्री सतार मुथ था, ठीक है, अब हम लोग यहां के जो खान पान के बारे में जान लेते हैं, ठीक है, तो देखे, यहां के जो लोग थे, साकारी और मासारी दोनों परकारी, तो यहां के जो लोग थे, वो साकारी और मासारी दोनों थे, ठीक है, अभी तक 9 परकार के फसल के बारे म मुख्य खात पदार्त चाहता है फूरा हरपपा सब्मेता नौ परकार के फसल के बारे में हम लोगों को जन्कार है बेखा गया है तो जो वियहू और मैं जोग को दिखा गया है इस सब्मेता के निवासी सूती वश्तर और उनिवस्तर धारन करते थे कपास का उत्पादन सरु परतम हरपा सब्विता की लोगों नहीं किया था मेस्व पोटामिया में कपास सिंदू एवं यूनान में सिंड्रोम इसको कहा जाता था मेस्व पोटामिया में कपास सिंदू और यूनान में सिंड्रोम कहा जाता था है यह भी जान लेकि में सोप्तामिया में कपास क्या कहा जाता था तो कपास सिंदू और जुनार में इसको सिंडूम कहा जाता तो यह बहुत जादा खास हो गया है तो यहां के जो लोग अब देखिए खास इसलिए है जिसका जन्म हरपा सब्यता से हुआ है भारत का सबसे प्राचीन जो माना जाता है वह सूती वस्तर को माना जाता है तो यह सूती वस्तर को जाता है और जिसका जन्म जो है जन्म जो है हरपाषबता में हुआ था ठीक के लोग आभूसनों पहुत जाना अभुषण में तो गहना जिवर को पानने के लिए बहुत ज्यादा यह सौकिन थे अलग अलग परकार की आप उसन मिले जैसे कि कंधार मिला है कंपूल मिला है ना उसली मिला हसली हसली मिला यहां से हैंना हंसुली मिला है भुणजबंद मिला करा अंगूठी करदहनी यह सब सबथा के लोगी सब पहुंद थ है यहां से सरिंगार के सामान मिलें यह लोग सिरिंगार के भी बहुँ ज्यादा सबोर्य कि मोहंजोद्रोडों की नाड्या काजल लगा ते पाउड़ सीषे सीसे एपन अःक ता और तामबे के दर्पन होद पर यह साने सबसे पहले हम लोग ने जाती के बारे में खान पिना के बारे में गहना जिवर के बारे में अब हम लोगे मनोंजन का सबसे परमुक के साधन पासा का खेल था सबसे परमुक के साधन का पासा का खेल था तो वह पासा का खेल था ठीक है सरवजन के उस्व के समय मनने जन के लिए वुरियद असनानागार को भी खोल दिया जाता था इसके साथ ही पसुपक्षी की लड़ाई भी लड़ाई में मनोंजन करते थे निरत्य और गाने बजाने के भी यह लोग सवकीन थे ठीक है तो क्या-क्या बोल देंगे तो यह लोग पासा खेल खेलते थे उसके बाद यह लोग पसुपक्षी पसुपक्षी उसमें लरवा के भी मनोंजन करते थे उसके दांस करके और गाना गाके भी लोग अपना मनोंजन करते थे अब हम लोग जानने थे कि हरपा सभ्यता के धार्मिक जीवन था और रहे हम लोग पहला टॉपिक के अंतरगाती समाजी जीवन जो था इसके अंतरगाती हम लिखित साहीत वह इस मारक हमें अपलब्द नहीं नहीं है प्रतत्विक सुरूतों से यहां के धार्मिक स्वारूप का अनुमान लगाया मतलब राथ बीशूरूत के मदद से प्रतत्वी जो है वह लगाए ठीक कि अधहार पर कुछ परमुख भी सेस्ता हैं जान सकते हैं ठीक हैं मुर्स न Went in मुर्तियों को परतत वैक्ता मात्र देवी की मुर्तिया मांते हैं मुझे ча grateful है था मोह जोदरों से प्रेह नास्तिभी लगकी का उनुद्धा मोसित आज दूर्गा देवी मत्unted के मत्ततों हडपा से हैं ना अशनित मात्र könnten master में होती है धूर्गा देवी चन्री गौरी इन सब्यक्त के नामों से जाना जाता है उस वक्त pamięt इसको मातर देवी के नाम से हो सकते तो जाना जाता हो एक मुर्ति मिला कि तो दिखाया गया है मतलब मिला है हम लोग को प्रतविद जो है उनको मिलाए कि कि एक मुर्ती यह उसकी गर्भ से पौधा निकलता हुआ दिखता हुआ हम लोग संभता अनुमान लगा सकते हैं कि हो सकते हैं तो यह लोग उर्वरक्ता की देवी घुरूप में इसको पूछते होएंगे हो सकता है ठीक है एक मुद्रे पर पती शीव भगवान की होने का साक्ष मिला है जिसमें तीन मुव वाले पूरूस योग आवस्ता में बैठा हभा है ठीक है बाइंगे और एक जेंड़ा भैंस और दाइए एक हाथी और वियागर योगेशन और विया जैसा है ठीक है उसके असे मंदर गेए descended अग़नी अगणी पूजा सूर्ज पूजा नाग पूजा पीपलिक्छ। की पूजा लिंग पूजा आदी के संकेत मिलेसे कूबर वाला बैल विशेश पुझीनिये था इस वक्त ऌना बहुत जादा यह लोग बहुत ज्यादा के बारे में बहुत साल करें लिए बैल जो था यह था एक फुझीनिये प्राप्त ताभी जी जानते था वहां यहां से तावीज भी मिला है ना कि यह लोग तंत्र मंत्र यह समय में विश्वास रखते थे यह अन्द्र मंत्र में विश्वास रखते थे तो यह लोग धार्मिक जीवन के बाड़े में सबसे पहले जोग समाजिक जीवन के बारे में जालिए और अव लोग दाह संस्कार के बारे में जानें लिता कि crashing परकार के 10 संस्कार का कारे करें तीन परकार के 10 संसकार मतंचलोब नंत्तिances कार होता था ऊया जऩ में दिख लेए 3 संस्कार में 1 तो ज़्णाया जाता है तो ताबूत समादी करन ऐOOM क permet सब्सक्राइब बचों करने ऊ सब्साइब और सब्सक्राइब कंद चाने के खाने के बाद हं 151 की भाघadows के सब्सक्राइब कि पसु आदमी मर जाता था ताख वहां पर जो जानवर सब है या पर जो जानवाने मतल़ जहा सब आप मतलब गार दीया जाता था और उसकी भश्म को गार देजाता था ठीक मेर तो यहां से 3000 प्रकार्ण के दा संस्कार का साक्ष मिला है पाला पुर्ण समाधी करन मतलब संपूरे 100 को जमीन के अंदर गार दी जाता ठूसरा क्या था आनसिंख समाधी करन मतलब पशुखची को खाने कि दे दिया जाता था उसको जो भी बसता था उसे हड़ी को गार देते थे ठीक है तीसरा क्या थक तो बस आज इतना क्योंकि वीडियो नहीं काफी लंबी होड़ी है नेक्स्ट वीडियो में हम लोग हड़ा आर्थिक जीवन को जान लेंगे उसके वहाँ का जो सिल्प और तकनिक के बारे में जान लेंगे के बारे में जानेंगे और इसके बाद हम लोग कुछ बहुत सारे क सकते की जाने सादा करें साथ ही चानल को सब्सक्राइब करते़ और सब्सक्राइब ठीक है and thank you so much for watching this video.